दुर्गा पूजा का मौका हो और वाड नमबर 43 के दुर्गा पूजा मंडब के पास वाड नमबर 43 के पूरुपाशर एकलाक एहमद की ओर से पूजा गूमने आए लोगों को लिए कुछ खास ना हो ऐसा भला हो सकता है जी हाँ इसी रीद को बरकरार रखते हुए हर साल की तरह इस साल भी उत्तर कॉलकाता के प्रसेध तारा चंदत्ता स्ट्रीट के दुर्गा पूजा मंडब के पास वाड नमबर 43 के एक्स काउंसिलर और टीमसी मायनोटी सेल के स्टेट जेनरल सेकरेटरी एकलाक एहमद की ओर स नौर्थ कॉलकाता एकता वेलफेर ट्रस्ट की ओर से एक के स्पेशल कैम्प लगाया गया जिसमें बच्चों को सॉफ्ट रिंग्स के साथ ही साथ बड़ों के लिए वाटर बॉटल डिस्रिबूशन किया जा रहा है इस अवसर पे विकरांत सिंग, अशोक ओजा, अनवर खान, फिरोज खान समेच सैक्रो लोग शामिल थे, सभी ने एक ही सुर में कहा है कि एकलाक एहमद एक ऐसे व्यक्ति हैं जो हर धरम के तेवहार में इसी तरह लोगों की सेवा करती रहते हैं, अभी कुछ दिन पहले ही एद मिलाद नभी के मौके पे हजारों लोगों को खाना खिलाई गई थी और वही आज से यानि कि 3-4,000 लोगों के बीच पानी और कोल्डरिंग्स बाटा जा रहा है और ये सिलसला अगले 4 दिनों तक जारी रहेगा, वही वाट नमबर 43 के एक्स काउंसिलर एकलाक एहमद ने कहा है कि उनके इस कोशिश का मतलब ये है कि ह दुनिया को ये दिखा सके कि हम सब एक हैं, हमारे बीच कोई भेद भाव नहीं है और यही पूरे देश को पश्चिम बंगाल से सेख लेनी चाहिए तो ये चार दिन का प्रोगाम चलता रहता है और नौट के इस तरह का प्रोगाम अक्सर लिया करते हैं, अब जैसे आप चानले दॉम्बर का जाड़े का महीना आ रहा है, उसमें हम लोग कमल डिस्टिबुशन करेंगे, उसके बाद एद है, एद में कप्ला दिया जाता है, और हमारे एंपी, नौट के गबागेट, और हरदिल अजीस, नेता, और सबों के दिलों में बसने वाले जनाब सुरीब बंदोपाद्वया है, वो भी तश्रीब आते हैं हर प्रोगाम में, और ये छोड़ा प्रोगाम है, इसलिए हम लोगे उसको नहीं तगलिव दिया, कि ये आइडिया आप लोगे जहन में कैसे आए तो लेगे इस तरह लोगे इस तरह लोगे पीजिए, अभी तो ये महाहूल है कि थोड़ा सा पूजा आगे पीछे, हर फेस्टिमल आगे पीछे, चांट के इसाब नहीं होता है, और जब गर्मी पढ़ा था, उसक जब आया ता तो अब मौसम खराबता तो अब कोशिस किये कि भाई यहां प्याव का कोई मसला नहीं था, तो हमने सोचा कि चलो की में एक खिद्मत का मुका मिलना अपने भाईों का, तो यही काम कर ले हम, यही सोच करके हमने यहां चुरू किया, हम महाँ जगह नहीं लागिया, वरने ए अपस में भाईचारे से मिलजिल करके मनाएं, जिसरह हमारी दिदी में कहा है, कि मजब सबका अलग अलग है, और उत सबका है, हम लोगे उत सबके तोर पे हर जगह जाते हैं, यहां के लोग भी हमारे जैसे भिकुबाबू हुए, आप अधर भाबू हुए, और कहते हैं, औ करें और उसके साथ ज्यादा टाइम आप इसलिए हम लोग करते हैं हर पार्टी के लोग हमारे हैं यह आपनी बात रखेंगे तो हम लोग हर प्रोगां जैसे इक विलाजिद में प्रोगाम हुआ सब्सक्राइस तो हर मिडिया वालों को पर रहा हैं अब हम लुग्स जो जिस बच्ची के साथ मामला हुआ वह तो एतना दुख और शर्म की बात है कि इसको तो मतलब जतना भी इसका वो निंदा किया ज़्या कम है अधर में जब कोशिस किया कि भई इसको डील किया और जिसको एक आदमी को जब पकडा गिया पुलिस ने जब उसको पकड़ा रेपिश्टको और उसको मडरा को उसके लावब हाई कोड़ कर दिया कि CBI इंक्वारी दी हुआ कि वही एक आदमी रेपिश्ट है तो यह मामला तो और पहले हमारा हाल हो सकता है अगर यह मामला को मौका मिलके कि इसमें तमाम लोगों ने स्यासी रोटी के प्रस्य का यहां के माहौल खराब करने के लिए यहां का माहौल आज जो तीन से लग रहा है कि यह पूजा का माहौल है वर्ण जो हालत था बैपारी का दुकान में माल पड़ा हुआ है लोग नहीं आते थे रास्ता बलोक रहता थ इसमें तमाम बीजेपी और सीपीम और कॉंगरेस के लोगों ने इसको एतना मतलब स्यासी रही दे दिया और तो गड़ा सोसल विल्स सोसाइटी के रुए रहा हमारे बड़े भाई साबी कॉंसलर जनाब इखलाक अमर साब का मैं बहुत उतर घुजार हूं कि हर साल वो यह क परपरेशन रहता है और हम लोग सब मिल जूल के हमारे मेले साथ में पुला ताउन करते हैं हर तरीके से उनका परपरेशन है हमारे बूल एंपी हैं जराज सुधी बंदो पाद्या जो हम लोगे सबसे महत्तपूल लीडर हैं हमारे कॉंसलर साथ सब तरीके सबका एक दूसे से परपरेशन मिलता है और एखलाग भाई बहुत अच्छे तरीके से यह प्रोगराम करते हैं हर साल करते हैं और इंशालला आगे भी उम एखलाग भाई हर साल जो है यंग बॉइज क्लब के सामने एक स्टॉल लगा करके यहां को ड्रिंग्स वगरा और पानी का इंतजाम करते हैं और हम लोग सब एखलाग भाई के बहुत बहुत शुकर गुजार हैं एखलाग भाई के अंदर जो है वो किसी भी जाती धर्म को अब सब एखलाग भाई का बहुत बहुत शुकर पूजार है कि इतना अच्छा प्रोग्राम और एतना अच्छा जो है एक सिच्प्टिुएशन यहां वो पाइदा कर देते है नोगों में एक मुहबत और यह एक कायम रहा है ये हर साल पूजा या दिवाली या काली पूजा एकलाग अहमस साब जो एक्स कॉंसलर 43 वाट के रह चुके हैं वो हमेशा पानी, कॉल्डिंग्स और भी बहुत सा चीज जो पूजा में खास करके बाठते हैं इससे ये साथ जाहिर होता है, इनके अंदर कोई कॉमनल फिलिम नहीं है ये हिंदू, मुसल्मान, इसाई, सिक्रिस्टन सबहों को ले कि ये चलते हैं ये सबसे बड़ी अच्छी एकलाग भाई की यादत है और हम लोग इनके साथ हमेशा कांसे साथ पर रखते हैं और इन्शाल्ला एकलाग भाई को हम लोग दुआ करते हैं कि हमेशा इसी तरह प्रोगराम करते हैं जिसका संचालन एकलाग भाई करते हैं उनके साथ में और बहुत से लोग जूड़े में हैं ये जो कारेकरम आज यहाँ कर रहे हैं, ये कोई नया नहीं है हर वर्ष एकलाग भाई इस मंच के माध्यम से यहाँ पर वित्रण का काम करते हैं जिसमें ठंडा जल, रिफ्रेश्मेंट हम जो भी लोग यहाँ पर पुजा पंडाल देखने आते हैं उन सब को देते हैं बच्चों को, बच्चों के लिए कुछ चॉकलेट की वेवस्ता ऐसे बच्चों को और लोगों को रिफ्रेश्मेंट दे कर दुरगा पुजा के इस अफसर पर एकलाग भाई और ये नौर्थ केलकटा वेलफेर एसोसेशन के माध्यम से ये बताना चाहता है के हम लोगों के बीच में कि लोगों के हर तैवार में, हर काम में एक जूटा के साथ में मिल के हम लोग उनको बड़े आनन्द के साथ मनाएं और इस काल के पहल करते हैं एकलाग भाई यहां हर साल करते हैं और हम लोगों को बहुत खुशी मिलती है जो लोग यहाँ पर आते हैं रिफ्रेश्मेंट लेते हैं और यह कारेकरम और तेजी से आगे बढ़ रहा है और आगे भी बढ़ेगा अजय का शंदेश में असक्राइब देखे मैं आप लोगों को यहीं बोलना चाहूंगा सब लोगों को यहीं बोलना कौँगा मादुर्गा के आसिरवात से आप सब के जीवन में सुक शांति और सम्रिदी आए लोगों में लोगों की सभी मनोकामना पुन्ध हो लोग अपने उद्देशे में सफल हो शांती आए लोगों में सम्रिदी आए मादुर्गा सब कर लान करेगी नहीं से